हेलो गाइस तो स्वागत्ते आपका टेक्निकल अंकेत मैं और में नामें अंकेत और आज की वीडियो में मैं करने वाला हूँ आईक्यू जैट सिक्सलाइट 5G फोन की अंबोक्सिंग तो गाइस यह मेरी फर्स्ट अंबोक्सिंग वीडियो होने वाली है और मैं काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ इस फोन को अंबोक्स करने के लिए तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना एंड देन चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सो गाइस लेट स्टार्ट अनबोक्सिंग तो गाइस हमें सबसे पहले बॉक्स में एक केश देखनों मिल जाता है जो कि हमारे फॉन का केस है और यह डिसेंट क्यूल्टी का केस है एंड दन हमें इस बॉक्स में कुछ डॉक्मेंटेशन देखनों मिल जाती है फॉन को यूस करने के लिए जिन है को ही नहीं पढ़ता आपको इस बॉक्स में देखने को नहीं मिलता है क्यूंकि आइक्यू वाले चार्जर प्रोवाइड नहीं करते हैं इस पॉन के साथ तो आपको चार्जर बाहर से और ना पड़ेगा या बाहर की दुकान से परचेस करना पड़ेगा तो गाइस इसका चार्जर 18 वोट का आत की तो गाइस सबसे पहले मेरे को इस फॉन की अच्छी बात यह लगी क्योंकि यह फॉन काफी ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी का देखनों मिलता है और इन हैंट फिल काफी ज़्यादा जबर जस्त है और यह फॉन आपके हाथ में पूरी तरीके से स्टेबल आएगा क्यों आपको काफी जयदा प्लें आपको एक वड्ट्र त्रेध τबी जाती है अब बात करते हैं नौर्ण होता है और आपको फॉन ओपन कर लिया है तो अब बात करते हैं इसके डिस्प्लेइ के तो आपको इस फॉन में एक बिक साइच की डिस्प्ले देखनों मिल जाती है जो कि 6.58 इंचिस की फॉल एचिए प्लस एल्टी डिस्प्ले है और आपको फॉन में ठोड़े से वैजल देखनों मिलते हैं जो कि इस प्रैजरेंड में नहीं होने चिए थे वाट इट्सप्ले आपको इस डिस्प्ले की काफी ज़्याद अच्छी देखनों मिलती है इस फॉन में तो गाई अब करते इसके रेम की तो आपको इस फॉन में दो वेरियंट दिखनों मिलते हैं फिर्ष्ट फॉर प्लस 64GB एंड़न सेकिंड शिक्स प्लस 128GB तो गाइज मेरे पास यहां तो गाइज आपको इस फॉन में आउट आउड दा वॉक्ट फंटच ओएस ट्यल अपडेट देखनों मिलता है और आपको इस फॉन में थ्री इयर्स के मेजर एंड़ोइड अपडेट देखनों मिलेंगे तो गाइज आपका यह लगबग फंटच ओएस 15 तक पहुच जाएग तो गाइज अब बात करते है कैमरे की तो यह रही है कैमरे की फोटो और देखा जाएग डिटेलिंग की तो आपको इस 50 मेगा फिक्सल वाले कैमरे से फोटो काफी जादा अच्छी देखनों मिलती है और काफी जादा अच्छी डिटेलिंग देखनों मिलती है फोटो की तो आपको इस phone में dual 5G band का support देखने हो मिलता है और Bluetooth 5.1 का support देखने हो मिलता है और आपको इसमें 555.0 का support देखने हो मिलता है इस phone में overall guys मैंने आपको इस phone के बारे में सब कुछ बता दिया है अब जो की एक last चीज रह गी है वह इस phone का price तो guys इस phone का price आपको online साड़े 15,000 रुपे देखने हो मिलता है और बाकी offline store पर भी आपको इसका price सेमी देखने हो मिलता है तो guys मैंने इस phone को वैसे online order किया है अगर आपको online order नहीं करना है तो आप store पर जाकर भी ले सकते हो तो guys आपको इस price range में यह phone कैसा लगा comment box में जरू बत मेलों को भी subscribe कर देना और side में bell icon को press जरू कर देना ताक कि आपको मेरी अगली वीडियो की notification सबसे पहले मिल जाए तो मिलते हैं अगली वीडियो में thank you